हलो फ्रेंट माई सब्सक्राइब डॉक्ष नीरतावार कंसल्टेंट एंट एंट एंड राइनोप्लास की सर्जन दोस्तों बात करते हैं एडिनोईड और टॉंसिल की समस्या क्या है और उसका क्या मैनेजमेंट है आपने देखा होगा जैसे चोछोटे बच्चे होते हैं उनक उनको आदॉयड टॉंसिल की समस्या होती है उनको का है मौथ ब्रिधिंग होती है उनको मुष hack आता है बैसिकली एंड च्या साल की बात क्ब बाहिए ठेह सब कुछा बच्चे जनको एडिलोइड और टॉंसिल जो है वो श्रिंक नहीं होते खतम नहीं होते तो जब बच्चा रात को सोता है तो उनके नौज के पीछे के हिस्से में वो उसको पुरा ब्लॉक कर लेते हैं और बच्चे को माउस ब्रिदिंग होती है उसको क्या स्नोरिंग होता है और उसके कारण बाच्चे की जो है डेंटल स्टेक्टर चेंज हो जाती है उसको बहुत बार कैंदो कि ऄतको जित कि बच्चा को किट्टा भी खिलायरश किलाएं उसका जिकर डॉपने होता है और ईयर और नोज क की बीच की बीच की जो ट्यूब है उस्तिक एं ट्यूब जिसको हम बोलते ह करन बच्चे को सुनाई कम देता है बच्चे को बार बार कान में दर्द होता है and बच्चे की lack of concentration भी होता है study अगर हमें तो ऐसा जब problem बच्चे को इन सब symptoms के साथ अगर किसी को समझ रहती है तो उसका ads हमें देखा कि यह 4 साल से बढ़ा हो गया, तो उसके बाद में उसका जो treatment है वो एक Adeno Tonsill Ectomy, एक cazury है, important बात इसमें यह है दोस्तों कि जो यह cazury है वो entirely endoscopic है, हमारे को बड़ा डर लगता है कि इसमें कई बाहर से कोई चीराय लग जाएगा है, बच्चे वो निसान होगा, जैसे स्कार्श है इस नोज में हम ने टेलिसकोब डाला, एंडोस्कोब डाला और यह जो नोज के पीछे के हिस्से में जो अगर आज हम पीछे जा रहे हैं तो इसमें कि हैं कि जो हमारा अचिश्यू है यह हमारा सांस सांस के रष्टे को ब्लोग करते हैं जिसको बॉलते हैं रुम है यह करते हैं यह दोनों neural सांस की जो ऱस्ता है उसको पुरूब ब्लॉग कर लेते हैं है यह अडिनोड और टॉंसिल इसका एंडोस्कोपिक मेनेजमेंट होता है हाडली वन आवर का प्रोसेजर होता है एंड उसके बाद में दूसरे दिन बच्चे को डिसाज किया जाता है यह लाइफ लॉंग पॉसेजर है वह सारे लोगों के मीत होता है कि सर यह वापस हो जाता है यह जिस कंसल टुदा डॉक्टर जिस से कहे आगे उसके दूस परिणाम नहीं होता है तेंक यू